Good morning everyone, मैं रीना मेहला आप सभी का स्वागत करती हूँ Rice Smart Edu YouTube channel पे। आज का समय है, आज हम शुरुआत करने वाले हैं एक नई सीरीज के साथ। याद रखिए इस पूरे सप्ताह में जितने इंपॉर्टेंट करंट इवेंट्स हुए हैं उनके हम आज के सेशन में एक क्विक रिवीजन करने वाले हैं। वीकली हेडलाइंस इस सेशन में हम करेंगे। सो टाइम नहीं गवाते हुए हम पहली न्यूज के बारे में पढ़ते हैं। एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है जिसमें भारत ने वोटिंग नहीं की चाइना के अगेंस्ट। तो न्यूज क्या है हमारी, उइगुर मुसलमानों के against United Nation Human Right Council के अंदर एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें भारत ने चाइना के अगेंस्ट वोटिंग नहीं की और अल्टीमेटली 47 मेंबर्स ने इस रेजोल्यूशन को प्रस्तुत किया। मैक्सिमम मेंबर्स यानी कि 19 सदस्यों ने इसके अगेंस्ट में वोटिंग की और 11 सदस्यों ने, याद रखिएगा, यहाँ पे वोटिंग नहीं की, जिसके चलते ये जो रेजोल्यूशन था ये पास नहीं हुआ। अगली न्यूज है हमारी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी से रिलेटेड। इसमें क्या हुआ है, यहाँ पे नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने एक क्यूआर बेस्ड सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया है। ये क्या करेगा, अगर आप क्यूआर बेस्ड क्यूआर को स्कैन करोगे उससे आपकी कोई भी व्यक्ति है, कोई पेशेंट है, उसकी जानकारी ऑटोमेटिकली रजिस्टर्ड हो जाएगी, जिससे आपको ओपीडी में डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन होगी और आप वहां से फायदा उठा सकेंगे। ठीक है, अगली न्यूज है हमारी, अगली न्यूज जो है वो याद रखिए, डीजीसीए ने भारत के पहले माइक्रो कैटेगरी ड्रोन को सर्टिफाई कर दिया है। सर्टिफिकेशन दिया है एस्ट्रिया एरोस्पेस के द्वारा तैयार किए गए ए टू हंड्रेड ड्रोन को। याद रखिएगा ये भारत का पहला माइक्रो कैटेगरी ड्रोन है जिसको डीजीसीए ने सर्टिफिकेट दिया है। अगली न्यूज है हमारी नोबेल प्राइज से संबंधित। अगर हम बात करें नोबेल प्राइज की तो ये शांति पुरस्कार है। शांति पुरस्कार किसको दिया गया है, याद रखिए ये तीन लोगों को दिया गया है, तीन कंट्रीज को, यानी तीन ऑर्गेनाइजेशन को शांति नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है। किस किस को दिया है तो याद रखिए एलेस बेलेत्स्की जो बेलारूस से हैं, उसके अलावा Russian human right organisation Memorial, उसके अलावा यूक्रेनियन ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगली न्यूज है हमारी आरबीआई से रिलेटेड है। आरबीआई ने एक सुपरवाइजरी मॉनिटरिंग सिस्टम स्टार्ट किया है जिसका नाम है दक्ष। याद रखिएगा आरबीआई के जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी के द्वारा यह सुपर टेक इनिशिएटिव की शुरुआत हुई है जिसका नाम है दक्ष। ठीक है, अगली न्यूज क्या है, अगली न्यूज है भारत जो है, भारत शुगर केन, यानी कि अगर हम शुगर शुगर केन से जो चीनी बनती है, चीनी के उत्पादन में सबसे बड़ा उत्पादक बनकर उभरा है। उसके अलावा अगर हम बात करें निर्यात के मामले में तो लार्जेस्ट, सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है भारत चीनी का। ठीक है, सो याद रखिए भारत जो है चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक बन के उभरा है। उसके अलावा दूसरे नंबर का सबसे बड़ा लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है शुगर का। अगली न्यूज हमारी किससे रिलेटेड है? अगली न्यूज है हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हमारे डॉक्टर जयशंकर प्रसाद जी। याद रखिएगा एस जयशंकर जो गए हैं न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड विजिट पे है। याद रखिए न्यूजीलैंड के साथ साथ आ, हमारे external affair minister S Jaishankar जाने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया भी, अभी विजिट पे हैं न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की। उसके बाद हम अगली न्यूज पे आते हैं। अगली न्यूज किससे है? खेल से संबंधित ये समाचार है। याद रखिएगा सविता पुनिया जो हमारी बेसिकली कैपिटल कैप्टन है और साथ में पीआर श्रीजेश, ठीक है, पीआर श्रीजी ने श्रीजेश को बेसिकली बनाया गया है विमेन और men's goalkeeper of the year, ठीक है। सो दोनों चीजें याद रखिएगा कि यहाँ पे सविता पुनिया और पीआर श्रीजेश को एफआईएच विमेन और men years goalkeeper of the year का अवार्ड दिया गया है, ठीक है। याद रखिए पिछले साल भी यहाँ पे सविता पुनिया जी को गोलकीपर ऑफ the year का अवार्ड दिया गया था। अगली हमारी जो टॉप हेडलाइन इस वीक रही थी वो थी हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से संबंधित। याद रखिएगा डब्ल्यू एच ओ ने भारत के अंदर निर्मित एक कफ सिरप के ऊपर एक डाउट, एक विवाद यहाँ पे उभरा था, ठीक है, जिसके चलते भारत के अंदर भारत सरकार ने कहा है कि इसकी कंप्लीट, इस मैटर की कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन होगी, ठीक है। सो यहाँ पे भारत सरकार के अंडर याद रखिएगा एक कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन होने वाली है इस कफ सिरप के मैटर के ऊपर। सो याद रखिए हमने इसकी डिस्कशन भी की थी, हेडलाइंस में भी हमने चर्चा की थी। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अलर्ट जारी करने के बाद भारत सरकार यहाँ पे एक्टिवली इस मैटर को निपटा रही है, इसकी कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन भारत सरकार के द्वारा होने वाली है। अगला, अगली जो न्यूज है वो है हमारी होम मिनिस्ट्री से। हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, वो तीन दिन के आ, दौरे पे है, जम्मू कश्मीर के का दौरा कर रहे हैं, जिनके लिए बेसिकली हाई सिक्योरिटी का इंतजाम जम्मू कश्मीर के अंदर किया है। तो याद रखिए आर्मी ने बारामूला, श्रीनगर, राजौरी और जम्मू कश्मीर के जिन जिन पार्ट में हमारे होम मिनिस्टर साहब विजिट करने वाले हैं वहां पे पुख्ता सिक्योरिटी का इंतजाम किया है। अगली न्यूज है हमारी, याद रखिए भारत के छह राज्यों में बाई इलेक्शन होने वाले हैं। तो याद रखिए बाई इलेक्शन का मतलब क्या है कि जहां जहां पे कोई सीट खाली हो गई है किसी कारणवश या किसी ने रेजिग्नेशन दे दिया या जो वहां पे व्यक्ति थे उनकी मृत्यु या किसी अन्य कारण की वजह से वो पद खाली है, तो वहां पे बाई इलेक्शन होने वाला है। भारत के छह राज्यों के अंदर बाई इलेक्शन होंगे। राज्य है यहाँ पे बिहार, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, हरियाणा और तेलंगाना में बेसिकली इन छह राज्यों के अंदर बाई इलेक्शन कंडक्ट करवाए जाएंगे, ठीक है। अगली न्यूज है यहाँ पे आ, बेसिकली किंग चार्ल्स थ्री से रिलेटेड है ये। यहाँ पे इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज समिट जो इजिप्ट के अंदर होने वाली है, कोप 27 की बात कर रहे हैं। कोप 27 के अंदर किंग चार्ल्स थ्री हिस्सा नहीं लेंगे, ठीक है। सो हेडलाइन है हमारी कि अभी जो 2027 में इजिप्ट में कोप 27 होने वाला है, वहां पे किंग चार्ल्स थ्री भाग नहीं लेंगे, ठीक है। सो अगली न्यूज है यहाँ पे हमारी राष्ट्रपति जी से। याद रखिएगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने एक बेसिकली एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसके जिसका मेन एम है उसका कि महिलाओं के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करना, उसका विकास करना, ठीक है। सो नाम क्या है यहाँ पे, हर स्टार्ट। हर स्टार्ट बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है। हर स्टार्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे महिलाओं के एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रपति जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है, ठीक है। अगली न्यूज किससे है? अगली न्यूज है भारत सरकार की ही न्यूज है। भारत सरकार ने छत्तीस हजार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट को अप्रूवल दिया है। अप्रूवल किससे रिलेटेड है? ये छत्तीस हजार करोड़ रुपए का इस्तेमाल किया जाएगा टेलीकॉम टावर्स लगाने के लिए। भारत के अंदर कम्युनिकेशन को बेटर करने के लिए भारत सरकार छत्तीस हजार करोड़ रुपए के भारत के अंदर टेलीकॉम टावर्स लगाने वाली है, इंस्टॉल करने वाले हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा अभी हाल फिलहाल में नए टावर्स आप अपने आसपास देख सकते हैं। तो कम्युनिकेशन को बेटर करने के लिए छत्तीस हजार करोड़ रुपए का अनुदान भारत सरकार ने दिया है। उसके अलावा गवर्नमेंट ने बेसिकली यहाँ पे कहा है कि जितने भी ऑनलाइन बैटिंग प्लेटफॉर्म्स होते हैं, ठीक है, सो ऑनलाइन जहां पे सट्टेबाजी जिसको हम कहते हैं, बैटिंग मतलब सट्टेबाजी, उसके एडवर्टीजमेंट के ऊपर बैन लगाया है, ठीक है। सो भारत सरकार ने कड़े शब्दों में निंदा की है और यहाँ पे बैटिंग के का जो एडवर्टीजमेंट होता है उस पे रोक लगाने की बात कही है, ठीक है। अगली न्यूज किससे रिलेटेड है? अगली न्यूज है यहाँ पे जो हमने डिटेल में भी चर्चा की थी, तो जर्मन की जो पूर्व वाइस चांसलर है एंजेला मर्केल जी, उन्हें एक अवार्ड दिया गया है। अवार्ड है यूएन रिफ्यूजी एजेंसी अवार्ड, ठीक है। So UN refugee agency award Angela Merkel को दिया है। याद रखिए यहाँ पे 10 लाख से भी ज्यादा लोगों को शरण दी थी एंजेला मर्केल जी के द्वारा, ठीक है। सो यहाँ पे आ, जो शरण शरणार्थी थे उनको विशेष सहयोग एंजेला मर्केल जी के द्वारा दिया गया था। इनके पॉलिटिकल साहस, इनकी लीडरशिप के चलते यहाँ पे यूएन रिफ्यूजी एजेंसी अवार्ड जर्मनी की पूर्व चांसलर एंजेला मर्केल जी को दिया गया था, ठीक है। इतनी सी न्यूज याद रखनी है। उसके अलावा याद रखिएगा अमेरिका के नासा के, के लिए एक बेहद इंपॉर्टेंट न्यूज है। न्यूज क्या है? न्यूज याद रखिएगा, निकोल मान, ठीक है। निकोल मान कौन है? ये निकोल मान जो है अमेरिका की सिटीजन है, जो बेसिकली अमेरिका की पहली महिला, ठीक है, अमेरिका की पहली नेटिव, अगर हम बात करते हैं नेटिव अमेरिकन है ये, जो स्पेस में जाने वाली है। स्पेस एक्स का एक मिशन है जिसके अंदर यहाँ पे निकोल शामिल है, जो यहाँ पे अमेरिकन, अगर हम बात करें नेटिव अमेरिकन पहली होने वाली है जो स्पेस में जाएंगी, स्पेस विजिट करने वाली है। नासा के लिए बेहद इंपॉर्टेंट न्यूज ये है। चलिए आगे है, अगली न्यूज है, अगली न्यूज हमारी बेसिकली भारत से है। भारत का इंदौर शहर बैक टू बैक छठी बार भी सबसे साफ स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण रैंकिंग के तहत इंदौर को ये अवार्ड दिया गया है। दूसरे नंबर पे गुजरात का शहर सूरत, तीसरे नंबर पे मुंबई, यानी कि नवी मुंबई की बात हो रही है। Navi Mumbai one of the cleanest city है भारत का, जिसे स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड दिया गया है, ठीक है। सो सबसे क्लीनेस्ट सिटी है भारत की इंदौर, दूसरे नंबर पे सूरत, तीसरे नंबर पे है नवी मुंबई, ठीक है। सो, अगली न्यूज है भारत और न्यूजीलैंड ने की जो नेवी है उनके बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। याद रखिएगा, व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, ठीक है, व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज एक पैक्ट है, साइन हुआ है भारत और न्यूजीलैंड के नेवी के बीच में, ठीक है। सो याद रखिएगा, भारत और न्यूजीलैंड की नेवी के बीच में एक समझौता एग्रीमेंट हुआ है जिसका नाम है व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, ठीक है। अगली न्यूज है हमारी यहाँ पे ईसीआई से रिलेटेड है, कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर यहाँ पे नेशनल आइकन बनाया गया है पंकज त्रिपाठी जी को, ठीक है। सो इसकी घोषणा हमारे जो इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार जी, उनके द्वारा इसकी घोषणा की गई है। इससे पहले पंकज त्रिपाठी जो है बिहार के स्टेट इलेक्शन कमीशन के स्टेट आइकन भी रह चुके हैं, अब इन्हें बनाया गया है national icon of election commission of India, ठीक है। अगली न्यूज हमारी नहीं है, इतनी सी न्यूज हेडलाइन मुझे आप लोगों से डिस्कस करनी थी। ये थी कुछ टॉप न्यूज हेडलाइंस जिसके बारे में मुझे आपसे चर्चा करनी है। कल की क्लास में मंडे को सुबह आठ बजे हमारी रेगुलर बेसिस पे जो क्लास होती है उसका डिस्कशन होने वाला है। That's all from my side, thank you so much, have a nice day, all the very best for your examination.